हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे आज हम आपको अम्यूजुन फार्क का पूरा सर कराएंगे गोमाएंगे दिखाएंगे आपको की यहां पर क्या-क्या है आप सभी लोग हमारे साथ बने रहेगा दोस्तों ये लखनो का Amazon Park है जहाँ पर हम लोग आये हैं घूमने बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर बहुत सारी चीजे भी हैं यहाँ पर अंदर जाने का टिकट भी बहुत जदा महंगा नहीं है मातर दस रुपए पड़ते हैं एक लोगों का तो आप लोग यहाँ पर आ सकते हैं घूम सकते हैं अगर आप अपने बच्चों को गुमाना चाहते हैं गर्मियों की छुट्वी में लखनों की सर कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जरूर आएं क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी फैसलिटी मिलेंगी औ अभी हम आपको बहुत सारे चीज़े दिखाएंगे, Adventure Zone भी दिखाएंगे, जहां पर बच्चे बहुत ही महनत से उसको पार करते हैं, कैसे उसको पार के जाता है, हम आपको पूरा दिखाएंगे, यहां पर Ghost House भी है, जहां पर आप लोग आएं और मस्ती करें, यहां पर आने के बाद बहुत ही ज़्यादा आनन्द आता है, बच्चे बहुत ज़्यादा खूस हो जाते हैं, आप अपने बच्चों को यहां पर जरूर लाएं, बहुत बड़ा पार्क है यह, और काफी साफ सफाई भी रहती है यहां पर, यह देखिए, सभी लोग आये हुए हैं, यह हम लोग आये हैं, चार बज़े के करीब तो देखिए, यह एडवेंचर जोन है, जहां पर बच्चे मस्ती करते हैं, थोड़ा सा यहां पर महनत का खेल भी है, क्योंकि इसको क्रास करना बड़ा मुस्किल रहता है, इसको पार करना इतना आसान नहीं है, यहां जग़ जग़ पर टायर लगे हुए हैं, पट्रे लगे हुए हैं, राडे लगी हुई हैं, जहां पर बच्चे अपने आपको देखते हैं, कि वो कितना काबिल हैं, कहां तक जा सकते हैं, बिना प्रॉब्लम के, तो आप लोग देख सकते हैं, जहुले लगे हुए हैं, और रसियां बंधी हुई हैं, टायर पड़े हुए हैं, बच्चे अपना experience यहां पर दिखाते हैं, टैलेंट दिखाते हैं, कि उनको कितना ज़्यादा confidence है अपने उपर, तो यह हमारी बेटी है, चोटी बेटी और बड़ी बेटी, दोनों बेटियां हमारी adventure zone में गई हुई हैं, और इसको cross कर रही हैं, यह काफी लंबा है, आईस्मान भी जाने की जित कर रहे हैं, लेकिन हमने इनको नहीं भेजा है, क्योंकि हमें पता है कि यह इसको पार नहीं कर सकते, यह छोटे हैं, और यह 12 साल के उपर के बच्चों के लिए है, इसका टिकट 50 रुपए है, एक बच्चे का 50 रुपए पड़ता है, लेकिन यह बहुत अच्छा है, बच्चे यहां पर आने के बाद बहुत ज़्यादा खुस हो जाते हैं, क्योंकि उनको यहां पर बहुत सारी मस्ती भी करने को मिलती है, और वो अपने आपको देखते हैं कि वो उनके अंदर कितनी काबिलियत है, तो देखिए, बड़ी बिटिया तो जल्दी से निकल गई है, लेकिन छोटी बिटिया को निकलने में दिक्कत हो रही है, लेकिन यह भी क्रॉस कर रही है, डरते डरते, थोड़ा यह डर रही थी, तो हमने इनका होसला बढ़ाया है कि नहीं बेटा, तुम कर लोगी, तो यह जा रही हैं आसानी से, एक लोग इनके साथ भी लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं, कि यह एडवेंचर जोन में जो भी रहते हैं, साथ में वो देखे रहते हैं, कि बच्चे कहीं गिर न जाएं, बच्चों को चोट न लगने पाए, इसलिए वो साथ साथ ही रहते हैं, तो बड़ी बिटिया के साथ वो नहीं हैं, लेकिन छोटी के साथ लगे हुए हैं, बराबर थोड़ा सा पोर्ट भी करते हैं, क्योंकि यह पट रहे हैं, जो जूले की तरह हैं, तो यह आगे पीछे हो जाते हैं, जिससे काफी खत्रा भी है, अगर आप थोड़ा सा चूक जाएंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा चोट लग सकती है, उपर जो रसियां लगी हुई हैं, उनको पकड़ना बहुत ज़्यादा कमपल सरी है, एक हाथ से रसि, दोनों हाथों से रसि जरूर पकड़ रहे हैं, बच्चे जब भी यहाँ पर आएं, क्योंकि यह जितना देखने में आसान लग रहा है, करने में यह उतना ही ज़्यादा कठिन है, तो बड़ी बिटिया निकल चुकी है, छोटी भी निकलने की कोशिस कर रही है, और यह भाईया इनके साथ साथ लगे हुए हैं, डर रहे हैं कहीं बेटी को चोट ना आ जाए, मैंने भी उनको बोल दिया है कि वो बहुत घबडाई हुई है, डर रही है, आप इसके साथ रहे हैं, तो यह आगे पीछे लगे हुए हैं, बड़ी बेटी तो पूरा क्रास कर चुकी है, और थोड़ा सा ही रह गया है, अब छोटी बिटिया भी निकलने का प्रियास कर रही है, तो देखिए यह सबसे आखरी में जो राउंडर दिख रहा है आपको, गोल गोल, इसके अंदर से होके जाना है, तो बड़ी बिटिया तो जा चुकी है, और छोटी का नंबर आ गया है, इसको क्रास करने के बाद यह पूरा एडवेंचर जुन, फाइनल हो जाएगा, ब आपके बच्चे भी अगर यहां पर आ जाएंगे तो उनको बहुत अच्छा लगेगा, आप अपने बच्चों को जरूर घुमाएं यहां पर, अभी हम आपको और भी चीज़े दिखाएंगे, जहां पर छोटे बच्चों को लेकर आप जा सकते हैं, अगर आपके पास दो स तीन साल, चार साल, पास साल के बच्चे हैं, तो आप गेम जोन यहां पर ले जाएंगे, देखें, यहां पर हर जगह पर अलग अलग चीज़ें हैं, यहां पर आयुसमान के लिए तो यह नहीं था लेकिन आयुस्मान में बहुत ज़्द जिद करी हैं, तो हमने ईनको तो यहां गंटों खेलते रहते हैं 50 रुपएह में तो आप देख सकते हैं कि यह बहुत जल्दी थक भी जाएंगे पहला तो यह मस्ति करेंगे हम ने उनको बोल दिया है कि जितना देर खेल इतना देर आप खेलो लेकिन यहीघ थोड़ी देर खेलते थक जाते हैं और आप लोग सामने देख रहे होंगे, यहाँ पर डीजे लगा हुआ है, जो बज रहा है, आईसमान डीजे पर भी डांस कर रहे हैं, तो छोटे बच्चों के लिए है यह, लेकिन यह काफी बड़े पड़ रहे हैं, तो इनके मन का गाना नहीं लगा है, तो यह आ गए हैं, हमारे आसमान बड़े हैं, तो यह घर के अंदर भी नहीं जा पाएंगे, छोटे बच्चे होते हैं, दो तीन साल के बच्चों के लिए यह बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, अगर आपके पास छोटा बच्चा है, तो आप यहाँ ले आईए, और बच्चा बहुत और यहीं पर खेलेगा, तो देखिए आसमान का कुछ मन नहीं भा रहा है, इनको महसूस हो रहा है कि यह बड़े हैं, मैंने इनको बोला है, खेलने के लिए तो यह बोल रहे हैं, मेरे खेलने की कोई चीज नहीं है यहाँ पर, यह सारे चोटे बच्चों को खेल हैं, लेकिन फिर भी यह अपना मन बहला रहे हैं, थोड़ी देर इन्होंने मस्ती भी यहीं पर किये हैं, और उसके बाद इनका मन भर गया है, तो यह कह रहे हैं कि मुझे अब नहीं खेलना हैं दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक जरूर करना, थैंक थैंक